बताइए इस्लामिक कंट्री आप बता रहे थे वहाँ मुसलमान ही ज़्यादा हैं हिंदू एक दो परसेंट है।
हम्म।
तो वहाँ पे आप जो है बच के चले आए जबकि इस्लाम और कुरान में लिखा है ऐसे अंधभक्त गोबर भक्त कहते हैं कि लिखा है कि काफिरों को जहाँ देखो काट दो।
हम्म।
तो आप तो काफिर थे वहाँ गए आप बच के कैसे चले आए ये बताइए।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शारिब खान। आज हमारे साथ एक हिंदू भाई हैं, सनातनी भाई हैं। जिस तरह से बहुत सारे अंधभक्तों का ये कहना है कि मुसलमानों की नज़र में गैर मुस्लिम यानी कि हिंदू समाज के लोग काफिर हैं और काफिरों का हुक्म दिया है काटने मारने का, इस तरह की बातें करते हैं। तो आज जो हमारे साथ हिंदू समाज के भाई हैं, ये सऊदी अरब के देशों में रह कर के आए हैं, अरब कंट्रीज़ में, और इनको क्योंकि ये काफिर हैं तो काफिर होने के नाते इनको वहाँ पर क्या क्या सज़ा मिली, आप इस वीडियो के अंदर देखें कि किस तरह से अरब कंट्रियों के मुसलमान इन जैसे काफिरों को वहाँ पर सज़ा देते हैं बिना किसी बात के, बिना कोई गुनाह किए, बिना किसी मतलब कोई इन्होंने कुछ किया नहीं, ये बहुत प्यार से वहाँ पर रह रहे थे, क्योंकि ये काफिर हैं तो इस वजह से वहाँ की गवर्नमेंट ने इनको कितनी बड़ी बड़ी सजाएं दी। इनके मुंह से आप खुद सुनिए, ये आपको बताएंगे। आप जानते होंगे बहुत ही लोकप्रिय इंसान है रविकांत भारती, जिनका दो चैनल है, एक बोलता बोलता भारत और रविकांत भारती ऑफिशियल। तो ये जो इंटरव्यू लिया है ये रविकांत भारती जी ने लिया है। हमारे सहयोगी हैं, हमारे आइडियल हैं, आदर्श हैं, बहुत ही ज़्यादा अच्छा हमारा उनका है। तो रविकांत भारती जी ने जो इनका इंटरव्यू लिया है, इसमें देखिए ये बता रहे हैं कि किस तरह से ये पाँच साल अरब कंट्रियों के अंदर रहे और पाँच साल के अंदर इनको किस किस तरह की परेशानियां वहां पर आई, वहां के मुसलमान लोग काफिरों को किस तरह से प्रताड़ित करते हैं, वहां के मुसलमान लोग किस तरह से इनको धूप में काम करने के लिए छोड़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें। खास करके जो आज ये आ, सनातन धर्म का व्यक्ति, हिंदू धर्म का व्यक्ति इस वीडियो को देख रहा है ना, ध्यान से पूरा देखना कि इस्लाम के अंदर, मैं खुद एक मुसलमान हूं, कि इस्लाम के अंदर गैर मुस्लिमों के साथ कैसा बर्ताव किया जाता है, ये इस शख्स की जुबानी सुनिएगा ज़रूर।
बताइए इस्लामिक कंट्री आप बता रहे थे वहाँ मुसलमान ही ज़्यादा हैं हिंदू एक दो परसेंट है।
हम्म।
तो वहाँ पे आप जो है बच के चले आए जबकि इस्लाम और कुरान में लिखा है ऐसे अंधभक्त गोबर भक्त कहते हैं कि लिखा है कि काफिरों को जहाँ देखो काट दो।
हम्म।
तो आप तो काफिर थे वहाँ गए आप बच के कैसे चले आए ये बताइए।
वहाँ का एक नियम है, वहाँ का एक ही नियम है, क्यों वहाँ का जो राजा है या इंडिया से कोई भी आदमी गया है तो कानून एक है वहाँ पे, कानून एक है, सजा सबको एक समान मिलना मिलेगा,
हम्म हम्म। हम्म हम्म। मतलब राजा का बेटा होगा गलती करेगा तो वही सजा।
उतना ही सजा मिलेगा जितना हमको मिलेगा।
हाँ ठीक है।
गलती वो भी किया है, गलती हम भी किए हैं, कानून वहाँ एक है सबके लिए।
तो मतलब सबके लिए एक है। ये तो कानून व्यवस्था की बात हो गई कि कानून सबके लिए एक समान है, लेकिन समाज व्यवस्था, वहां के जो लोग हैं, जो मुसलमान हैं, इस्लाम धर्म के मानने वाले हैं, वो तो कहते होंगे देखो भाई रत्नेश गिरी जैसे काम कर रहा है, काफिर काम कर रहा है, इन काफिरों को जीने का हक नहीं होना चाहिए। आप लोग जब काम कर रहे होंगे तो उनके मन में भावना आती है कि वहां के लोगों का व्यवहार कैसा है, आप बताइए।
नहीं नहीं, कुछ नहीं है वहाँ, एक कानून तो एक है, मैं बता दिया। उसके बाद से वहाँ जो वहाँ के मुस्लिम लोग हैं, यहाँ के हिंदू हो या मुस्लिम हो, एक समान एक नजर से लोग देखते हैं।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ।
रोड पे काम चल रहा है, रोड लाइन में काम हो रहा है, जो भी मजदूर काम कर रहा है वहाँ पे, रोड लाइन का जो है, तो वो देखेगा भाई धूप हुआ है तो उसको दया जरूर आएगा।
हाँ। हाँ, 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 हाँ। ठीक है,
वो जा कर के पानी का बोतल, खाने पीने का बिरयानी हुआ या फल फ्रूट हुआ, कुछ ना कुछ ठंडा हुआ ला करके देगा वो।
मतलब वहां का आम नागरिक अगर रोड पे काम हो रहा है तो जब गुजरता है कार से तो देखता है धूप में कोई मजदूर काम करता है तो नजदीक के दुकान से कोल्ड ड्रिंक, पानी, जो है बिरयानी, ये सब लाके जरूर पहुंचाएगा।
हाँ, पहुंचाएगा।
ये क्यों पहुंचाता है? उसके दिल में दया धर्म है, दया धर्म है।
दया धर्म है, हाँ।
तो ऐसे तो कहा जाता है इस्लाम बहुत कट्टर है, मुसलमान आतंकवादी होते हैं, जिहादी होते हैं, तो उन जिहादी और आतंकवादियों ने इस तरह का दया धर्म का कार्य दिखाया, यह तो आप जो है हमारा नजर ही पलट दिए। नहीं तो भारत में तो चल रहा है जिहादी हैं, आतंकवादी हैं, ऐसे हैं वैसे हैं।
नहीं नहीं, ऐसा वहाँ कुछ नहीं है।
तो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम रविकांत भारती है और मेरे बगल में जो शख्स बैठे हैं इस्लामिक देशों में रहे हैं और काफी तारीफ कर रहे थे इस्लामिक कंट्रीज की, विकास की, नियम और कानून की। वैसे इनका नाम रत्नेश गिरी है, एक हिंदू हैं, लेकिन अंधभक्त गोबर भक्त कहेंगे कि इस्लाम के नजर में ये काफिर हैं और कुरान में लिखा है काफिरों को जहां देखो मार दो काट दो, तो ये कैसे जो है वहां से बच के चले आए। आइए इनसे बात करते हैं। हमारे साथ हैं रत्नेश गिरी जी। तो आप बताइए कौन कौन से इस्लामिक कंट्री में आप रहे हैं?
मस्कट में रहे, ओमान में,
मस्कट में रहे हैं, ओमान में रहे हैं और दुबई में रहे हैं।
दुबई।
कितने साल रहे होंगे आप?
दो साल रहे हैं मस्कट में और डेढ़ साल रहे हैं दुबई में।
हम्म। ये बताइए, इस्लामिक कंट्री आप बता रहे थे वहां मुसलमान ही ज्यादा हैं, हिंदू एक दो परसेंट है, तो वहां पे आप जो है बच के चले आए, जबकि इस्लाम और कुरान में लिखा है, ऐसे अंधभक्त गोबर भक्त कहते हैं कि लिखा है कि काफिरों को जहां देखो काट दो, तो आप तो काफिर थे, वहां गए, आप बच के कैसे चले आए, ये बताइए।
हम्म। हम्म। वहाँ का एक नियम है, वहाँ का एक ही नियम है, क्यों वहाँ का जो राजा है या इंडिया से कोई भी आदमी गया है तो कानून एक है वहाँ पे, कानून एक है, सजा सबको एक समान मिलना मिलेगा,
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। मतलब राजा का बेटा होगा, गलती करेगा तो वही सजा, हाँ।
उतना ही सजा मिलेगा जितना हमको मिलेगा।
ठीक है,
गलती वो भी किया है, गलती हम भी किए हैं, कानून वहाँ एक है।
तो मतलब सबके लिए एक है। मान लीजिए कि मुसलमान किसी हिंदू को मारता है तो वहां पे कानून हिंदू मुसलमान दोनों के लिए एक है, राजा और गरीब सबके लिए एक है।
सबके लिए। एक है, सबके लिए एक है।
तो इनकी बातें आप ध्यान से सुने दोस्तों। कहा जाता है कि इंसाफ बहुत बड़ी चीज होती है और जहां इंसाफ होता है वहां गरीब अमीर अलग-अलग धर्म के लोग, अलग-अलग भाषा के लोग जो है अच्छे से जिंदगी जी सकते हैं सुरक्षित ढंग से। तो इनका बात सुना आपने, वहां पे लॉ एंड ऑर्डर, कानून व्यवस्था सबके लिए एक समान है। तो ये तो कानून व्यवस्था की बात हो गई कि कानून सबके लिए एक समान है, लेकिन समाज व्यवस्था, वहां के जो लोग हैं, जो मुसलमान हैं, इस्लाम धर्म के मानने वाले हैं, वो तो कहते होंगे देखो भाई रत्नेश गिरी जैसे काम कर रहा है, काफिर काम कर रहा है, इन काफिरों को जीने का हक नहीं होना चाहिए। आप लोग जब काम कर रहे होंगे तो उनके मन में भावना आती है कि वहां के लोगों का व्यवहार कैसा है, आप बताइए।
नहीं नहीं, कुछ नहीं है वहाँ। एक कानून तो एक है, मैं बता दिया। उसके बाद से वहाँ जो वहाँ के मुस्लिम लोग हैं, यहाँ के हिंदू हो या मुस्लिम हो, एक समान एक नज़र से लोग देखते हैं।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
उसके बाद से जैसे स्कूल में काम चल रहा था, स्कूल में तो हम लोग को पाँच बजे छुट्टी होता था, तो लेडीज़ वहाँ के हुई या जेंट्स हुआ, कोई भी बड़े बड़े सब आदमी हैं, उधर से आप गाड़ी से आते थे, फल फ्रूट पेप्सी पानी का बोतल सारा सामान लेकर के।
ठीक है। ठीक है। हाँ हाँ।
अब हम लोग गेट से निकलते तो वहाँ सब एक एक थैली भरा हुआ था सबको एक खाने के लिए।
देते थे। तो मतलब कि कोई कंपनी के मालिक नहीं थे, वे लोग अनजाने व्यक्ति जो रोड से जा रहे हैं, देख रहे हैं आप लोग काम कर रहे हैं, आप लोगों को दे रहे हैं।
हाँ, जैसे वहाँ रोड पे काम चल रहा है, रोड लाइन में काम हो रहा है, जो भी मजदूर काम कर रहा है वहाँ पे रोड लाइन का जो है, तो वो देखेगा भाई धूप हुआ है तो उसको दया ज़रूर आएगा।
हाँ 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 ठीक है।
वो जा कर के पानी का बोतल, खाने पीने का बिरयानी हुआ या फल फ्रूट हुआ, कुछ ना कुछ ठंडा हुआ ला करके देगा वो।
मतलब वहां का आम नागरिक अगर रोड पे काम हो रहा है तो जब गुजरता है कार से तो देखता है धूप में कोई मजदूर काम करता है तो नजदीक के दुकान से कोल्ड ड्रिंक, पानी जो है, बिरयानी, ये सब लाके जरूर पहुंचाएगा।
हाँ, पहुंचाएगा।
ये क्यों पहुंचाता है? उसके दिल में दया धर्म है, दया धर्म है।
दया धर्म है, हाँ।
तो ऐसे तो कहा जाता है इस्लाम बहुत कट्टर है, मुसलमान आतंकवादी होते हैं, जिहादी होते हैं, तो उन जिहादी और आतंकवादियों ने इस तरह का दया धर्म का कार्य दिखाया, यह तो आप जो है हमारा नजर ही पलट दिए। नहीं तो भारत में तो चल रहा है जिहादी हैं, आतंकवादी हैं, ऐसे हैं वैसे हैं।
नहीं नहीं, ऐसा वहाँ कुछ नहीं है।
तो रत्नेश जी आपसे ये मैं पूछना चाहूंगा कि जो आजकल भारत में हो रहा है कि मुसलमानों को बाहर भगाओ, तो मुसलमानों के प्रति नफरत, तो मुसलमान गाय के नाम पे मुसलमानों को पीट पीट के हत्या कर देना, और आप कह रहे हैं इस्लामिक राष्ट्र में जो है उस तरह से मुसलमान अच्छा व्यवहार हिंदुओं के साथ करता है, तो आप जो है भारत के मुसलमानों के प्रति जो घृणा फैलाया जा रहा है इसके बारे में क्या कहेंगे?
हम्म। हम्म। नहीं, गलत है वो, गलत है।
हम्म।
सब जगह जैसे मुस्लिम कंट्री में मिलजुल के लोग रह रहे हैं, वहाँ कोई वहाँ धर्म का बात नहीं है। वहाँ पे वहाँ भी हिंदुस्तान में होना चाहिए, ऐसे ही मिलजुल कर रहना चाहिए आपस में, कोई दंगा फसाद नहीं करना चाहिए।
हम्म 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 हम्म,
भड़काऊ में तो हर उसमें जाति में लोग है भड़काने वाले, लेकिन उनको समझ के एक जगह जब रहना है तो समझ बूझ कर रहना है।
हाँ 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 हाँ। एक चीज और बता रहे हैं, आप जब काम कर रहे थे विदेश में तो भारत के मुसलमान आपके साथ थे कुछ?
हाँ बिल्कुल थे, बहुत थे।
तो वे लोग जो है आपको नफरत से तो नहीं देख रहे थे कि हिंदू आके इस्लामी कंट्री में काम कर रहा है?
नहीं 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 नहीं, ऐसा कुछ नहीं था।
वे सब क्या दोस्ती भाव से थे?
बिल्कुल प्रेम से एक रूम में रहना, एक साथ बैठ के खाना, सही के साथ खाना लेके आते थे, एक रूम में बैठ के खाते थे साथ में हम लोग।
तो जिस मुसलमानों को कहा जाता है कि ये जिहादी हैं, आतंकवादी हैं, हिंदुओं को यह हमेशा मारने के लिए खोजते हैं क्योंकि हिंदू काफिर हो जाते हैं, आज आप सुन सकते हैं कि भारत के भी मुसलमान वहां पे कैसे हैं, वहां के मुसलमान कैसे हैं। जब इस्लामिक देश में इस्लाम का कानून है, ये कह रहे हैं राजा का बेटा का गलत करेगा तो उसको भी वही सजा होगा, कोई हिंदू गलत करेगा तो उसको भी वही सजा होगा, और कोई मुसलमान करेगा तो उसको भी वही सजा होगा, गरीब करेगा तो उसको भी वही सजा होगा। तो कानून का राज है वहां पे। ओवरऑल आप लोग यह बात समझ लीजिए। लेकिन भारत में एक प्रोपेगेंडा चलाया जाता है कि दो हज़ार उनतीस में मुसलमानों की संख्या बढ़ रही है, दो हज़ार उनतीस या अगले चुनाव में जो है यहाँ का प्रधानमंत्री मुसलमान हो जाएगा, उसके बाद जो है मार काट मच जाएगा और हिंदुओं को जो है जान बचाना भारी पड़ जाएगा। तो आप इस्लामिक देश में रहे हैं, वहां सारा कुरान और सरिया उरिया से सब चलता है, वहां का आप सिस्टम बता रहे हैं इतना अच्छा है।
हम्म।
भारत का संविधान जो है यह जो है मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, हिंदू हो, सभी को कहता है कि आपके अंदर अगर टैलेंट है तो आप प्रधानमंत्री बन सकते हैं।
बन सकते हैं।
तो इस तरह का हवा चलाना कि अगर मुसलमान पर प्रधानमंत्री बन जाएगा तो देश जो है, देश से हिंदू बच नहीं पाएंगे, यह बात क्या सही है?
नहीं नहीं, सब गलत है।
ये सब गलत है। तो आप क्या कहना चाहेंगे मेरे दर्शकों को? साढ़े तीन लाख लोग आपको देख देखेंगे मेरे पेज से, उनको कुछ संदेश आप देना चाहेंगे?
हाँ, सबको मिलजुल कर रहना चाहिए, आपस में कोई घृणा नहीं करना चाहिए।
हाँ हाँ।
एक साथ एक जगह रहना है। जो भी आदमी रह रहा है एक जगह, एक गांव में हिंदू भी है मुस्लिम भी है, तो वहाँ नफरत करेंगे तो नफरत पैदा होगा।
हम्म हम्म।
तो देखा दोस्तों, इस शख्स को कितना प्रताड़ित किया गया। अगर वहां पर कोई धूप में काम कर रहा है और वहां का मिलीनियर शेख भी गुजरता है ना, जिसकी मिलियन बिलियन डॉलर की संपत्ति है, और वो देख लेता है कि सामने कोई मजदूर काम कर रहा है ना, तो अपनी बिसलरी की पानी की बोतल लेकर के उसको देता है, उसके हाथों को चूमता है और उसे सलाम करता है कि भाई बहुत अच्छी बात है, मेहनत करके खाना खा रहे हो, हलाल रिस्क कमा करके खाना खा रहे हो। तो ये कहता है इस्लाम। अगर इस्लाम के अंदर ये होता कि सभी काफिरों को मार दो, काट दो, तो आप ये बताओ सत्तावन मुस्लिम देश हैं मुसलमानों के, वहां पर कितने गैर मुस्लिम लोग जाकर के काम करते हैं? क्या किसी के साथ कभी भी धर्म के लिहाज से कोई बुरा बर्ताव किया? आज, आज तक पूरी जिंदगी में आप सुनिएगा, सऊदी अरब, Dubai, Qatar, Muscat, Bahrain, Kuwait, इन जैसे देशों इन जैसे देशों में भारत के लाखों की तादाद में लोग हैं, हजारों में नहीं लाखों की तादाद में, जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी जातियों के लोग हैं, सभी धर्मों के लोग हैं। क्या आपने सुना है कि किसी भी अरब कंट्री के अंदर किसी को धर्म के बेस पे सताया गया हो, मारा गया हो, उसको दो शब्द भी बोले हों? तो ये है इस्लाम की सच्चाई। अगर अब भी आपकी आंखें नहीं खुलेंगी तो दुनिया का कोई व्यक्ति आपकी आंखें नहीं खोल सकता। जो नफरत आपके मन में कुछ लोगों ने असामाजिक तत्वों ने भर दी गई है, जो हिंदूवादी संगठनों ने आपके मन के अंदर नफरत भर दी है, उसको निकालो।
अंधभक्ति के चश्मा उतार करके दुनिया को देखो कि दुनिया में रियलिटी क्या है। सदियों से भारत के अंदर हिंदू मुसलमान रहते आए हैं, आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ। क्या सारे धर्म अभी खतरे में पड़ रहे हैं? क्या सब कुछ अभी खतरनाक खत्म होने वाला है? जरा जहन पे जोर डाल करके मेरी बात सुनना और समझने की कोशिश करना। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ऑल का बटन सेलेक्ट करना। इंशाअल्लाह फिर मिलूंगा इसी तरह की एक नई वीडियो के साथ। तब तक दुआओं में याद रखना। खुदा हाफिज, जय हिंद, जय भारत।